Hello student, welcome to my YouTube channel AK MtCourse. आज मैं class 9th का चैप्टर 6 लाइन एंड एंगल्स का एक्सरसाइज 6.1 का क्वेश्चन नंबर 5 बताने जा रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 5 में बोला है इन द फिगर, नीचे फिगर दिया हुआ है, उस फिगर में को देखकर बताना है कि PQ Is A Line, जिसमें P Q, POQ क्या एक लाइन है, ठीक, एक, एक स्ट्रेट लाइन है। Ray OR is a perpendicular to the line PQ, मतलब कोई रे है, ठीक, ये लाइन है, मतलब क्या है ओ आर, मतलब इसी लाइन की बात कर रहा है जो परपेंडिकुलर है पी क्यू पर, ठीक, to line PQ। OS is another ray, ये दूसरी एक लाइन है ओ एस, ठीक, अनदर रे लाइंग बिटवीन द, मतलब बीच में, किसके बीच में है, O P and O R, मतलब यहाँ से बाइसेक्ट किया है, ठीक, ओ एस लाइन, ठीक। प्रूव that, हमको प्रूव ये चीज़ करना है, angle R O S, angle R O S half किसका है, half Q O S, Q O S minus P O S, minus P O S. हमको इसी चीज़ को प्रूव करना है, मेन चीज़ है, फंडा यही है, हमको ज़्यादा दिमाग इसमें नहीं खटाना है। आइए प्रूव करते हैं। तो गिवन में हमको क्या दे दिया है, गिवन में हमको दे दिया है कि ये एक परपेंडिकुलर है, मतलब गिवन में हमको दे दिया है कि जो हमारा ओ आर है परपेंडिकुलर टू पी क्यू, ठीक, परपेंडिकुलर दे दिया है, मतलब हम बता सकते हैं कि angle R O Q is equal to 90 degree, ठीक, angle R O Q 90 degree होगा क्योंकि परपेंडिकुलर 90 डिग्री पर होता है, और ये 90 डिग्री होगा तो इधर भी 90 डिग्री हो जाएगा, मतलब angle R O P is equal to 90 degree, मतलब ये दोनों एंगल आपस में इक्वल हो जाएंगे, angle R O Q is equal to angle R O P, दोनों एंगल इक्वल हो गया, मतलब इधर साइड का एंगल इधर साइड के एंगल से इक्वल हो गया, ठीक, हमारा एक इक्वेशन बन गया। आइए इस इक्वेशन को लेते हैं, angle R O Q equal to angle R O P, ठीक, आर ओ पी लिखिए चाहे पी ओ आर लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। चलिए, तो R O Q, R O Q, R O Q को आप क्या, नहीं sorry, R O Q, R O Q को आप क्या लिख सकते हैं, मतलब आर ओ क्यू को क्या लिख सकते हैं, एक और फॉर्म में लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, देखिए ध्यान से, आर ओ क्यू को आप लिख सकते हैं angle, angle Q O S minus angle R O S, ठीक। देखिए मतलब आर ओ क्यू को, आर ओ क्यू को आप इस बड़े एंगल में, इस मतलब इस एंगल की मैं बात कर रहा हूँ, इस बड़े एंगल में मतलब Q O S, Q S में और इस छोटे एंगल को माइनस कर देंगे आर ओ एस को, तो ये आ जाएगा एंगल, मतलब इसको इस फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक। उसके बाद आर ओ पी को किस फॉर्म में लिख सकते हैं, आर ओ पी को, आर ओ पी को हम कैसे लिख सकते हैं, इन दोनों को जोड़ देंगे तो आर ओ पी हो जाएगा, तो जोड़ देते हैं। तो जोड़ने का angle P O S, angle P O S plus angle R O S हमने जोड़ दिया, मतलब दो छोटे एंगल को जोड़ देंगे तो ये बड़ा एंगल हो जाएगा इधर वाला, और ये बड़े एंगल में इस छोटे एंगल को माइनस कर देंगे तो ये वाले आ जाएगा एंगल, ठीक। चलिए तो अब ट्रांसपोज करते हैं आर ओ एस को उधर, तो हो जाएगा आपका angle Q O S, angle Q O S, ठीक, equal to angle P O S plus angle R O S. इस एंगल को हम ट्रांसपोज किए तो क्या आ जाएगा, plus angle R O S, ठीक, हो जाएगा आपका angle Q O S equal to, इसको माइनस इधर ले आइए तो माइनस में आ जाएगा, इस एंगल को इधर लाएंगे तो एंगल पी ओ एस को इधर ले आए तो माइनस में आ गया, तो इधर हो जाएगा R O S, R O S तो जोड़ेंगे तो क्या आएगा टू आर ओ एस हो जाएगा, ठीक। मतलब Q O S minus P O S equal to, इसको जोड़ दिया तो टू आर ओ एस हो गया, ठीक। तो टू को अब इधर भेजते हैं, टू को हम इधर भेजेंगे तो angle Q O S minus angle P O S, तो टू मल्टीप्लाई में है, ठीक, तो इधर आएगा तो डिवाइड करेगा, डिवाइड करेगा मतलब वन बाई टू कर देगा, मतलब तो यहाँ अपॉन में टू लिख लीजिए चाहे वन बाई टू एक ही चीज़ है, तो ये आ जाएगा एंगल आर ओ एस, ठीक। तो हमको यही चीज़ प्रूव करना था। प्रूफ में क्या करना था, angle R O S, angle R O S कि, किसके हाफ है, half Q O S minus P O S, तो हमने Q O S minus P O S का हाफ कर दिया, ये हाफ है एंगल आर ओ एस के। ऐसे आपको करना है यहाँ, या ऐसे भी आपको लिख सकते हैं इसको, R O S equal to angle one by two upon में टू मतलब क्या, वन बाई टू है, उसको हाफ कर रहा है, angle Q O S minus angle P O S, ठीक। ऐसे आप ऐसे भी लिख सकते हैं या ऐसे भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ये आपका प्रूफ गया, हेंस प्रूव्ड, ऐसे ही करना है, ठीक। हमको मेन चीज़ इसको प्रूव करना था, हमने यहाँ प्रूव कर दिया है, ठीक। ऐसे आपको करना है। Thank you. अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारा चैनल AK MtCourse को सब्सक्राइब कीजिए, एक लाइक कीजिए। जय हिंद, जय भारत।